नमस्कार दोस्तों देशी भक्ती चेनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है जिसे कि आप सबको पताए कि हम एक ब्रशब राशी की सीरीज बना रहे हैं जिसमें हम फुल टिटेल में ब्रशब राशी वालों के बारे में पताएंगे ब्रशब राशी का हमारा एक वीडियो पहले ही आउट हो चुका है जिसका नाम था ब्रशब राशी की प्रकृती और आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ब्रशब राशी की जीवन शेली के बारे में तो दोस्तो अगर आपकी राशी भी ब्रशब राशी है तो आप हमारे इन सारे वीडियो को जरूर देखिए अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वेल आइकन जरूर दबाईए अप अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाटसप पर इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। स्टार्ची अत्यादिक मीटा और बसायुक्त भोजन से दूर रहना चाहिए क्योंकि इससे इनका वजन बढ़ सकता है। इनका चेहरा खुशनमा भरा हुआ और खूपसूरत होट होते हैं। चेहरे का आकर अंड़कार होता है। मद्य का भाब काफी प्रभाफशाली होता है। नाग गोल और उपर उठी होई होती है। रंग साफ और बाल घने और चमकीले होते हैं। शरीर अनुपात में होता है। ये कैसे दिख रहे हैं इस पर ये बहुत ध्यान देते हैं और इनको कपलों का चुनाब बहुत ही बहतरीन होता है। ये बहुत सलीकेदार होते हैं। कुल मिलाकर इनका पूरा व्यक्तित्व सुरुची पूर होता है और मजबूती का अहसास कराता है। ब्रशब राशी वालों के आदतों के बारे में हम आपको बताएं कि दोस्तों इनका सामान फिला कर रखने की एक बहुत बुरी आदत होती है ये आलसी होते हैं और अपना सामान व्यावस्तित नहीं कर पाते हैं सबी चीजे इन्हें बस एक हाथ की दूरी पर होना चाहिए इससे इन्हें सुरक्षा की भावना आती है हालकि इससे उन्हें भ्रम और असुविधा भी होती है खुले शेल्फ और सरल भंडार की शम्दा इनके लिए अच्छी होती है इन्हें जमा करने की बहुत आदत होती है पर इनके तनाव का कारण खुले पेसों की अनुपलब्धता होती है ब्रशब राशी के हम स्वास्त के बारे में अगर हम बात करें तो ब्रशब राशी के जातक जन्म से ही मजबूत शारीरिक शम्दा वाले होते हैं इसलिए बच्पन से ही इने स्वास्त की जादा समस्या नहीं होती है लेकिन ये जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं जादा खाने पीने की वज़े से मोटे हो जाते हैं इनका गला भी बहुत सम्वेदन शील होता है और कफ जमा होने की शिकायत इनको होती रहती है दोस्तो भोजन और नियमित कसरत की इनको बहुत ही आवशक्ता होती है अगर व्यायाम करना अच्छा नहीं लगता है तो बागवानी या इस जैसी किसी अन्य गतिविती में हाथ आजमा सकते हैं हम आपको बताते हैं ब्रशब राशी के सोंदर्य के बारे में इनकी तवचा बहुत ही कोमल होती है इन पर नीला रंग खिल कर दिखता है फूलों के प्रिंट वाले स्कार्फ इन पर अच्छे दिखते हैं और खिले हुए रंगों के लिपस्टिक और नेल पॉलिश भी अच्छे दिखते हैं इनका समवेदनशील व्यक्तित्व हलके जामनी गुलाबी या पीले रंग में अच्छा दिखता है इन्हें क्या पहनना है या निर्णाय लेने में इन्हें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है शाम की सेर भी ये बहुत सोच समझ कर करते हैं और शाम के सेर के लिए भी ये बहुत सोच समझ कर कपड़े पहनते हैं ये हमेशा अच्छे दिखना चाहते हैं और इनके ख्यालों में हमेशा महेंगे कपड़ों के विचार आते रहते हैं हम आपको बताएं कि ब्रशब नक्षत्र कृति का नक्षत्र होता है इस नक्षत्र के देव अकनी है और स्वामी सूरी है इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक उत्साही और उमंग से भरपूर होते हैं इन में स्वार्द बित्ती नहीं पाई जाती है ये महत्व कांशा इनकी बहुत होती है और इने सत्ता का शोक होता है अगर हम बताएं रोहुनी तो दोस्तों इस नक्षत्र के देव ब्रह्मा और स्वामी चंद्र हैं इन जातकों में ममत्व लगन शील्टा कल्पना शील्टा और मोलिक्ता पाई जाती है इनके साथ साथ स्वार्थ ब्रित्ती भी इन में जादा होती है और गुसा होने पर चेहरे पर गुसा नहीं दिखता है मरग शीर्ष की अगर हम बात करें तो इस नक्षत्र के देव चंद्र और स्वामी मंगल है कृतिका नक्षत्र जातकों में कम स्वार्थ बृत्ती में पाई जाती है उत्साही होते हों जो काम हाथ में लेते हैं उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं नित्रित्व करने और छोटे होते हुए भी बढपन दिखाने आदी कारियों में इन्हें आनन्द आता है जितना शीगर्य उत्साहित होते हैं उतना ही शीगर्यते ये हताश भी हो जाते हैं तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात कर रहे थे ब्रशब राशी के बारे में ब्रशब राशी सीरीज का ये दूसरा वीडियो था और इसके पहले हम ब्रशब राशी के लिए पहला वीडियो बना चुके हैं जिसका नाम था ब्रशब राशी की प्रकृति ये दूसरा वीडियो जिसमें हमने आपको ब्रशब राशी की जीवन शेली के बारे में बताया है दोस्तो हम जो ब्रशब राशी की जो जिस तरह से सीरीज बना रहे हैं ये बहुती खोच कर बहुती रिसर्च करके बनाई गई है तो ब्रशब राशी की जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे एक भी वीडियो को मिस ना करें अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हो तो इसे अपने मित्रों के साथ फेस्बुक और वाटसब पर जरूर शेयर करें तो दोस्तो और वीडियो पाने के लिए हमारे इस चेनल को जिसका नाम है देशी भक्ती उसको फ्री में सब्सक्राइब करें और वेल आइकन जरूर दबाएं इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इस वीडियो कैसा लगा तो दोस्तों अगले वीडियो में हम बात करेंगे ब्रशब राशी के वीवरण के बारे में तब तक के लिए नमस्कार